अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज की इस वीडियो में Dcode Cygnal 2 Pro की unboxing करने वाले हैं। ये मोबाइल फ़ोन रिसेंटली मैंने मंगवाया है सिर्फ उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि भाई आप हमेशा ही महंगे फ़ोन्स की टेस्टिंग करते हो। तो आज की इस वीडियो में देखते हैं कि Decode किस तरह की परफॉर्मेंस लेकर आता है, क्या क्या इसके अंदर स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं और किन लोगों के लिए फ़ोन बनाया गया है, इसकी प्राइस, इसका कैमरा और इसकी सारी डिटेल्स इसी वीडियो के अंदर आगे चल के डिस्कस करते हैं। जल्दी से इसको अनबॉक्स करके आपको दिखा देता हूँ। ये है जी Dcode Cygnal 2 Pro का बॉक्स और भाई ग्रीन कलर है हमारे पास, 3 GB 64 GB वाला वेरिएंट है। और भाई बैक साइड पे यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस लिखी गई हैं और यहाँ पर नीचे कुछ कलर्स मेंशन किए गए हैं जिसमें रेड कलर है, मज़ीद ब्लैक कलर है और ये एक स्किन प्लस गोल्ड टाइप का कलर दिया गया है। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं भाई और ये फ़ोन रखा गया है अंदर Cygnal 2 Pro। इस फ़ोन को निकालते हैं, बॉक्स में मज़ीद चीज़ों को देख लेते हैं। सबसे पहले हमें मिल जाता है एक केस जो कि इस बॉक्स के अंदर रखा गया है। केस को मैं निकाल के देखना चाहूँगा कि किस तरह की क्वालिटी का केस दिया गया है। और भाई केस थोड़ा सा मोटा बनाया गया है, लेकिन भाई ठीक है, आपको सिलिकॉन वाला ट्रांसपेरेंट केस मिल रहा है। कुछ यहाँ पे बुकलेट मिल जाती है और I think ये इसकी वारंटी की इंफॉर्मेशन है। जी हाँ, उसके बाद हमें एक मिल जाती है इसकी यूज़र गाइड। बॉक्स के अंदर हमें एक Decode का 10 वाट वाला चार्जर मिल जाता है जो कि फास्ट चार्जर नहीं है। एक हमें मिल जाती है चार्जिंग केबल जो कि USB Type-C वाली है और ये काफ़ी अच्छी बात है। एक हमें ईयरफोन्स का पेयर भी मिल जाता है, बहुत अच्छी बात है। सारी कंपनीज ईयरफोन्स को कट करवा रही हैं और यहाँ पे आपको इन ईयर डिज़ाइन के अंदर ये ईयरफोन्स भी मिल रहे हैं बॉक्स के अंदर। यही चीज़ें हैं बॉक्स में, इनको साइड पे करके फ़ोन की तरफ आते हैं। ये है जी Dcode Cygnal 2 Pro mobile phone, यहाँ पर भी वही स्पेसिफिकेशंस लिखी गई हैं। और भाई फ़ोन को जल्दी से यहाँ से रैपर से निकाल के मैं सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। ओके जी, फ़ोन को मैंने सेटअप कर लिया है भाई। और फर्स्ट इंप्रेशंस के अंदर अगर हम बात करते हैं इसके डिज़ाइन की, तो फ़ोन का डिज़ाइन दिखने में काफ़ी खूबसूरत बनाया गया है। ये ग्रीन कलर है और थोड़ी सी स्किन कलर की लुक भी दे रहा है। और यहाँ पर स्टूडियो लाइटिंग के अंदर आपको हो सकता है थोड़ा सा कलर जो है वो डिफरेंट नज़र आ रहा हो, लेकिन ये ग्रीन कलर मैं यहाँ पे ऊपर आपको बी कैम के अंदर कुछ सिनेमैटिक्स दिखा दूँगा। ये भाई काफ़ी शाइनी लुक मिल जाती है बैक साइड पे और यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर बैक साइड पे दिया गया है और कुछ आईफोन की तरह यहाँ पे कैमरास को बनाने की कोशिश की गई है। देखने में फ़ोन का डिज़ाइन प्यारा है, मैं बुरा नहीं कहूँगा। और प्लास्टिक बिल्ड मिल जाती है ओवरऑल। राइट साइड पे पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं। ऊपर वाली साइड को बिल्कुल क्लीन रखा गया है। लेफ्ट साइड पे हमें मिल जाती है एक अदद सिम ट्रे, जिसमें सिम सिचुएशन को जल्दी से चेक कर लेते हैं। इस फ़ोन के अंदर आप 2 सिम कार्ड्स और एक मेमोरी कार्ड बड़े आराम से लगा पाएंगे एक ही वक्त में और आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिल जाती है। नीचे की साइड पे एक चार्जिंग पोर्ट मिलती है USB Type-C वाली, एक माइक्रोफोन है, एक हेडफोन जैक है और एक आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। इस फ़ोन में होपफुली सिंगल स्पीकर होने वाला है। फ्रंट साइड की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको 6.52 इंचज़ का एक डिस्प्ले मिल जाता है और ये भाई डिस्प्ले जो है वो 720p की रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले है। वाटर ड्रॉप नॉच मिल जाती है आपको और काफ़ी बड़े बड़े बेजल्स भी इस डिस्प्ले के अंदर मिल जाती हैं। यहाँ पे सेटिंग्स में जाके मज़ीद आप देख लें, वाइट कलर के अंदर ज़्यादा बेजल्स विजिबल रहते हैं।
और भाई डिस्प्ले की क्वालिटी ठीक है, 720p की रेजोल्यूशन वाला एक बेसिक सा डिस्प्ले है। और इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो बाय the way इन्होंने काफ़ी अच्छा डाला है। पहले आपने Dcode का जो सिग्नल मोबाइल फ़ोन देखा था वो काफ़ी मुनासिब कीमत के अंदर आता था और बहुत सारे लोगों ने उसको ख़रीदा था। इसकी कीमत रखी गई है भाई 26,000 रुपये और 26,000 रुपये में क्या क्या आपको चीज़ें मिल रही हैं अभी आगे चल के डिस्कस करते हैं। G25 का प्रोसेसर मिल जाता है। ये चिपसेट आप पहले भी कुछ मोबाइल फ़ोन्स में देख चुके हो, कोई एक्सट्रीम प्रोसेसर नहीं है, काफ़ी एवरेज प्रोसेसर है और भाई इस फ़ोन को जो है वो एक गुजारा परफॉर्मेंस ये चिपसेट दे देगा।
इस फ़ोन के अंदर 64 GB की स्टोरेज मिल जाती है जिसमें 11.5 GB used है। और भाई इस फ़ोन में एंड्रॉयड वर्जन आपको 12 मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 3 GB की रैम आपको इस मोबाइल फ़ोन में मिल जाती है, 4 होती तो बहुत अच्छा हो सकता था लेकिन 3 मिल रही है भाई। इस फ़ोन के अंदर कैमरा डिपार्टमेंट को डिस्कस कर लेते हैं। बैक साइड पे आपको मिल जाता है 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, साथ एक डेप्थ सेंसर दिया गया है और एक I think AI lens को लगाया गया है। इस फ़ोन के अंदर फ्रंट साइड पे मिलता है 8 मेगापिक्सल का एक सेल्फी शूटर। और जल्दी से कुछ फ़ोटोज़ कैप्चर करके आपको दिखा देता हूँ, आगे फ़ोटो सैम्पल्स भी देख लीजिएगा। यहाँ पर कुछ आप फ़ोटोज़ देख रहे हो बैक कैमरा से और क्वालिटी मुझे ठीक ठाक लगी, एवरेज लगी। और ये कुछ आप सेल्फीज़ देख रहे हो पोर्ट्रेट मोड के अंदर, नॉर्मल मोड के अंदर, और ठीक है क्वालिटी। वीडियो के अंदर क्वालिटी मुझे बेहतर लगी क्योंकि यहाँ पे भाई फोकस जो है वो मुझे काफ़ी फास्ट महसूस हुआ और डायनामिक रेंज भी सरप्राइजिंगली इस फ़ोन की अच्छी है।
मज़ीद कैमरा फीचर्स की बात करें तो इस फ़ोन में आप भाई 1080p 30 FPS तक वीडियो बना सकते हो और इससे ऊपर आप नहीं जा सकते। स्लो मोशन का आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलता। नाइट मोड भी इसके अंदर मिल जाता है जो कि देखेंगे कैसा काम करता है। और इसके साथ साथ आपको इंटरेस्टिंगली फ़ोटो के अंदर एक 52 मेगापिक्सल का मोड मिल जाता है जो कि पिक्सल्स को बिन करके थोड़ा बढ़ा के I think software based photo को क्वालिटी में बेहतर बनाया जाएगा। लेकिन मज़ीद इसकी सेटिंग्स के अंदर चीज़ें देख लेते हैं। एंटी फ्लिकर मोड आपको एक मिल जाता है। उसके बाद कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जिसमें टच शूटिंग वगैरह आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाती है। एक बेसिक सा डिवाइस है, कैमरा डिपार्टमेंट के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा बेसिक है, मुझे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसके अंदर देखने को नहीं मिला। 5000 mAh की बैटरी है इस फ़ोन के अंदर भाई, और ये 5000 mAh की बैटरी 10 वाट के चार्जर पर काफ़ी टाइम ले लेगी, 3 घंटे से ऊपर का टाइम लग जाएगा इसको फुल चार्ज करने में। और भाई ठीक है, यानी आप ये कह लो कि ये उन यूज़र्स के लिए बनाया गया है फ़ोन जिनको अपनी ज़िंदगी का पहला एंड्रॉयड फ़ोन लेना है, या फिर उन यूज़र के लिए जिन्होंने एक सेकंड फ़ोन लेना है या फिर थर्ड फ़ोन लेना है एंड्रॉयड फ़ोन के तौर पर, तो या फिर आप अपने बुज़ुर्गों को, अपने फैमिली मेम्बर्स को, एल्डर्स को ये फ़ोन लेकर दे सकती हो, उनको गिफ्ट कर सकती हो। सॉफ्टवेयर इसका काफ़ी अच्छा बनाया गया है फर्स्ट इंप्रेशंस के अंदर, यानी आइकन्स बड़े रखे गए हैं, थोड़ी स्टॉक एंड्रॉयड वाली फील देने की कोशिश की गई है।
लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसकी कीमत अभी ज़्यादा है, 26,000 रुपये बहुत ज़्यादा प्राइस है। 22-23 के अंदर ये फ़ोन रखा जाता और कुछ आफ्टर मार्केट डिस्काउंट के साथ 20 के अंदर मिल जाता तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो सकता था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरे ओपिनियन से एग्री करते हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नए हैं तो, और कमेंट सेक्शन में मुझे अपने ओपिनियंस लाजमी से बताइएगा। हमें हमेशा से ही आप लोगों के कमेंट्स की ज़रूरत रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।